गुड इवनिंग बच्चों। देखो बच्चों, अपने पॉलिटिकल साइंस में मैंने आपको मेरी तरफ से पूरी तैयारी करा दी है। हर चैप्टर के आपके टेस्ट वगैरह, आपके हर चैप्टर के अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन, हर चैप्टर के आपके प्री बोर्ड वगैरह, मतलब सब कुछ मैं आपको करा चुका हूँ। कल का दिन अपने पास में शेष है, परसों अपना फाइनल डे है, मतलब एग्जाम की जो घड़ी है जिसका हम पिछले एक साल से इंतज़ार कर रहे हैं, उसके और हमारे बीच में मात्र एक दिन का समय शेष है। तो आज अपने पॉलिटिकल साइंस से संबंधित एक अंतिम क्लास में आपको उपलब्ध करा रहा हूं, और वो क्लास है भैया अपने आम चुनाव की, ठीक है। अपने देखो जो सेकंड बुक है स्वतंत्र भारत में राजनीति, इस चैप्टर में भैया लगभग लगभग सभी घटनाएं जो है वो चुनाव से संबंधित है, ठीक है। आज़ादी के बाद में जितने भी चुनाव हुए उन चुनावों के बारे में इस बुक में अपने उल्लेख किया गया है। तो यहाँ से अपने देखो कई बार एक या दो नंबर का क्वेश्चन आ जाता है, और ये चुनाव सारे एक चैप्टर में नहीं है, कुछ दूसरे चैप्टर में दे दिए, कुछ पांचवें चैप्टर में दे दिए और कुछ अंतिम चैप्टर में दे दिए। तो यहाँ पर अपने जो मेन मेन चुनाव है, जैसे पहला आम चुनाव है, दूसरा है, तीसरा है, चौथा है अपने, और वर्तमान समय में जो लोकसभा चल रही है वो आम चुनाव है। इन आम चुनाव में कांग्रेस को कितनी सीटें मिली, कितनी सीटों पर चुनाव हुए, ये रिकॉर्ड आपको रखना जरूरी है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक ही वीडियो में आपको इन पांच छह आम चुनाव के सारे आंकड़े आपको यहाँ पर उपलब्ध करा रहा हूं, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। देखो भैया, सबसे पहले बात करेंगे अपने प्रथम आम चुनाव की। भैया पहले आम चुनाव जो हुए थे वो कब हुए थे? उन्नीस सौ बावन में हुए थे, ठीक है। कितनी सीटों पर हुए थे? चार सौ नवासी सीटों पर हुए थे। और कांग्रेस को कितनी सीटें मिली थी भैया इन आम चुनाव में? तीन सौ चौसठ सीटें मिली थी। समझ रहे हो? कहने का मतलब है कि कांग्रेस पार्टी की क्या बनी थी? सरकार बनी थी। कौन से आम चुनाव की बात कर रहे हैं? पहले आम चुनाव की। और आम चुनाव कौन से भैया? लोकसभा के चुनाव। आम चुनाव इनको इसलिए बोलते हैं क्योंकि इनमें आम जनता या सामान्य जनता जो है वो प्रत्यक्ष रूप से क्या डालती है? वोट डालती है। क्लियर है। दूसरे आम चुनाव की बात करते हैं भैया, दूसरे आम चुनाव हुए थे अपने उन्नीस सौ सत्तावन में, ठीक है। और ये हुए थे भैया चार सौ चौरानवे सीटों पर। पहले चार सौ नवासी पे हो रहे, दूसरे चार सौ चौरानवे पर हो रहे। यहां कांग्रेस को तीन सौ चौसठ सीटें मिली है, जबकि दूसरे आम चुनाव में कांग्रेस को जो सीटें मिली है उनकी संख्या कितनी है? तीन सौ इकहत्तर है। क्लियर है। मतलब यहां पे सीटें भी बढ़ गई है और यहां पर भी कांग्रेस की जीत का आंकड़ा भी बढ़ रहा है। फिर तीसरे आम चुनाव की बात करते हैं, ये हुए थे भैया अपने उन्नीस सौ बासठ में, तीसरे आम चुनाव कब हुए थे? उन्नीस सौ बासठ में हुए थे और ये इतनी ही सीटों पर हुए थे, सेम ही सीटें, मतलब चार सौ चौरानवे सीटें, चार सौ चौरानवे सीटों पर हुए थे। लेकिन इन आम चुनाव में भी या कांग्रेस थोड़ी सी क्या आ गई थी, डाउन आ गई थी और कांग्रेस को कितनी सीटें मिली? तीन सौ इकसठ सीटें मिली। क्लियर है। इसके बाद भी या चौथे आम चुनाव, जिनको अपने राजनीतिक भूकंप या राजनीतिक भूचाल की संज्ञा दी जाती है। क्यों दी जाती है? क्योंकि इस बार कांग्रेस जो है वो बहुत ज्यादा डाउन आ गई थी। हालांकि बहुमत कांग्रेस को मिल गया था, सरकार कांग्रेस की बन गई थी, लेकिन कांग्रेस को इनके मुकाबले और भी कम सीटें प्राप्त हुई। और आंकड़ा जो है चौथे आम चुनाव हुए थे भैया उन्नीस सौ सड़सठ में, और ये कितनी सीटों के लिए हुए थे? पांच सौ बीस सीटों के लिए हुए थे। लेकिन इस बार कांग्रेस को भैया मात्र कितनी सीटें प्राप्त हुई? दो सौ तिरासी सीटें प्राप्त हुई। इस कारण चौथे आम चुनाव को अपने भारतीय राजनीति में राजनीतिक भूचाल की संज्ञा भी दी जाती है। आपने पढ़ा होगा कि चौथे आम चुनाव में जो कांग्रेस के बड़े-बड़े जो धुरंधर थे, जैसे के कामराज तमिलनाडु से हार गए, आपके एस के पाटिल जो है वो महाराष्ट्र से हार गए, आपके अतुल्य घोष जो है वो पश्चिम बंगाल से हार गए। तो ये जो बड़े-बड़े धुरंधर थे, जो बड़े-बड़े राजनेता थे, ये भी क्या हुए, इस आम चुनाव में हार गए। इस कारण इन आम चुनाव को राजनीतिक भूचाल या राजनीतिक भूकंप की संज्ञा दी जाती है। क्लियर है। अब यहां पर भी देखो, यहां पर आपको कैसे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। क्वेश्चन ये भी पूछ ले कि पहली बार कौन से आम चुनाव में कांग्रेस ने तीन सौ से कम सीटें प्राप्त की, तो यहां पर तीन सौ से कम सीटें प्राप्त की है, ठीक है। या आपको देखो इधर इस प्रकार से सारणी दे, इधर इन सीटों को ऊपर नीचे कर दे, फिर आपको कह दे सुमेलित करो, या सीधा पूछ दे दूसरे आम चुनाव में कांग्रेस को कितनी सीटें मिली, चौथे आम चुनाव में कांग्रेस को कितनी सीटें मिली। इन चौथे आम चुनाव में तो भैया सात राज्यों में कांग्रेस को बहुमत भी नहीं मिला था, ये कंडीशन हो गई थी, ठीक है। फिर आपको पता है उन्नीस सौ उनहत्तर में कांग्रेस का क्या हो गया था, विभाजन हो गया था। एक तो बन गई थी कांग्रेस आर और एक बन गई थी कांग्रेस ओ, ठीक है। फिर हुए थे भैया पांचवें आम चुनाव इंदिरा गांधी के समय जो हुए थे उन्नीस सौ इकहत्तर में, इंदिरा गांधी अलग कांग्रेस बना ली थी उसने। और ये आम चुनाव हुए थे भैया कितनी सीटों पर, पांच सौ अट्ठारह सीटों पर ये आम चुनाव हुए थे। और इन आम चुनाव में भैया कांग्रेस जो है, इंदिरा गांधी वाली कांग्रेस जो है वो एक प्रकार से वापस ऊपर आई। मतलब कांग्रेस का जो गठबंधन था उस गठबंधन ने तो टोटल सीटें प्राप्त की थी तीन सौ पिचहत्तर और इंदिरा गांधी की जो कांग्रेस थी अकेली उसने तीन सौ बावन सीटों पर क्या की, विजय प्राप्त की।
इसीलिए अपने एक क्वेश्चन आता है कि कांग्रेस की पुनर्स्थापना के कारण समझाओ कि इंदिरा गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस का किस प्रकार से पुनर्स्थापना हुई, ठीक है, या उन्नीस सौ इकहत्तर के आम चुनाव में कांग्रेस पार्टी की विजय के कारण बताओ। क्यों? क्योंकि इतनी सीटें देखो यहां तक कभी भी कांग्रेस को प्राप्त नहीं हुई है। पहली बार इन पांचवें आम चुनाव में भैया कांग्रेस पार्टी जो है वो उभर कर सामने आई, एक भारी बहुमत के साथ में, एक बड़ी जीत के साथ में उभर कर सामने आई, और उसका कारण थी अपने इंदिरा गांधी। ठीक है, यहां तक हो गए भैया आपके पांच आम चुनाव। अपने बुक में मेन मेन यही है। एक अंतिम जो चैप्टर है अपने नौवां चैप्टर, भारतीय राजनीति में बदलाव। इसमें भैया एक छोटा सा आप ध्यान रख लेना, वर्तमान समय में अपने जो लोकसभा चल रही है सत्रहवीं लोकसभा है, मतलब सत्रहवीं आम चुनाव हो चुके हैं, और वो कब हुए थे? 2019 में हुए थे। ठीक है, अब यहां पर आपको क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि सत्रहवीं लोकसभा में या 2019 के आम चुनाव में जो कांग्रेस पार्टी है उसको कितनी सीटें प्राप्त हुई? तो इस बार भैया अपने आंकड़ा जो है कितना रहा है, बावन सीटें रही है। कहने का मतलब है कि कांग्रेस पार्टी अब जो है वो क्या आ गई है पहले के, या अपने कहें कि उन्नीस सौ नवासी के बाद में भैया कांग्रेस पार्टी जो है वो धीरे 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 क्या हो रही है, डाउन हो रही है। और सत्रहवीं लोकसभा में भैया जो बहुमत है वह कौन सी पार्टी का है, बीजेपी का है। बीजेपी को कितनी सीटें प्राप्त है, तीन सौ तीन सीटें प्राप्त है। तो देखो कई बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि सर ये जितने भी आम चुनाव हुए हैं अपने स्टार्टिंग के पांच सात जो आम चुनाव है उन सभी आम चुनाव को आप हमें एक साथ एक ही वीडियो में बता दो। इसलिए मैंने ये एक छोटी सी क्लास अपने आयोजित की है। मेरी तरफ से भैया मैं आपको सब कुछ करा चुका हूं। अब आप पे डिपेंड है आप कितना परसेंट मुझे वापस सौंपते हो, अपना रिजल्ट आप किस प्रकार का मुझे देते हो, ये सब आप पे डिपेंड करता है। ओके भैया, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ। That's all.